नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, संसद में आपने देखा होगा कि PM modi से लेकर Lok Sabha Speaker Om Birla ने गरिमा को लेकर, मर्यादा को लेकर, संसदीय परंपरा को लेकर विपक्ष और खासकर राहुल गांधी को जबरदस्त सुनाया। लेकिन हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं जो इस बात को दिखाता है कि Lok Sabha Speaker Om Birla और बीजेपी सांसद संसदीय गरिमा परंपरा का कितना ध्यान रखते हैं। और ये वीडियो ये भी सवाल उठाता है कि हम राजशाही में हैं या लोकशाही में हैं। Manoj Tiwari का संसद में भाषण चल रहा था और इस दौरान PM modi संसद में प्रवेश करते हैं और देखिए संसद में क्या सीन होता है जब PM modi आते हैं और Manoj Tiwari अपना भाषण भूल जाते हैं। जरा वीडियो देखिए।
जो किसी और दुनिया से राजनीति में आते हैं उनके लिए एक बड़ा एग्जाम्पल था। मैंने अध्यक्ष जी, Modi Modi, भारत माता की।
तो PM modi जब संसद में आते हैं, बीजेपी सांसद Modi Modi के नारे लगाने लगते हैं, मानो किसी राजा का स्वागत सत्कार हो रहा है और सारे दरबारी खड़े हो गए हैं।
अध्यक्ष जी,
और Lok Sabha Speaker Om Birla चुपचाप ये तमाशा देखते रहते हैं। क्या ये कोई चुनावी रैली है या देश की संसद है? क्या बीजेपी सांसदों को किसी नेता के इस तरह नारे लगाने चाहिए संसद में प्रवेश पर? और ओम बिरला चुपचाप ये तमाशा देखते हैं। Manoj Tiwari का भाषण चल रहा होता है, वो भी अपना भाषण भूलकर Modi Modi के नारे लगाने लगते हैं।
Modi Modi,
एक बार बोलते हैं modi, दूसरी बार पूरा नहीं बोल पाते, क्योंकि कहीं ना कहीं अंतरात्मा में लगता है कि ये जो मैं बोल रहा हूं, ये जो नारे लगा रहा हूं, ये संसदीय परंपरा के खिलाफ है। Manoj Tiwari किस तरह Modi Modi करने लगते हैं अपना भाषण भूलकर, जरा सुनिए।
Modi Modi Modi.
दोस्तों, संसद में बीजेपी सांसद इस तरह Modi Modi के नारे लगाते हैं और ओम बिरला ये तक नहीं कहते कि संसदीय परंपरा के खिलाफ है। ये देश की संसद है, कोई चुनावी रैली नहीं, बीजेपी की बैठक नहीं है। देश में संसद की कार्यवाही चल रही है, तो क्या बीजेपी सांसदों को इस तरह के नारे लगाने चाहिए? तो ओम बिरला जो विपक्षी सांसदों को पूरे तेवर दिखाते हैं, संसदीय परंपरा का ज्ञान देते हैं, आखिरकार बीजेपी सांसदों को क्यों नहीं बोल पाए कि इस तरह संसद में राजा महाराजाओं के स्वागत की तरह नारेबाजी नहीं करनी चाहिए? और Manoj Tiwari ने तो हद कर दी, अपना भाषण भूलकर नारे लगाने लगे।
Modi.
और उसके बाद एक बड़ी मजेदार बात और बोलते हैं, मतलब PM modi की चापलूसी में बोलते हैं कि देखिए PM modi ने 70 साल से ऊपर के बुजुर्गों को इलाज की व्यवस्था दे दी है, अब उन्हें वृद्धाश्रम नहीं जाना पड़ेगा।
हमको गर्व होता है जब 70 साल के बुजुर्ग को अब किसी वृद्धाश्रम भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम उसका इलाज कराने के लिए मोदी सरकार खड़ी रहेगी। हमें तब गर्व होता है अध्यक्ष जी।
Manoj Tiwari चापलूसी में भूल गए कि इलाज के लिए अस्पताल जाते हैं, वृद्धाश्रम नहीं। वृद्धाश्रम सिर्फ इलाज के लिए लोग नहीं जाते, जिन्हें अपने छोड़ देते हैं, जिनकी औलाद छोड़ देती है, वैसे लोगों को भी वृद्धाश्रम जाना पड़ता है। जिनके आगे पीछे कोई नहीं रहता उन्हें भी वृद्धाश्रम कई बार जाना पड़ता है। इलाज के लिए कोई वृद्धाश्रम नहीं जाता। लेकिन लगता है कि PM modi की तारीफ करनी थी तो कुछ भी फेंकते चले जाओ, और कम से कम संसदीय परंपराओं का सम्मान जरूर करना चाहिए। आप संसद में ऐसे सीन को लेकर क्या सोचते हैं जहां देश के प्रधानमंत्री का, लोकतंत्र के चुने हुए प्रधानमंत्री का राजा महाराजाओं की तरह स्वागत किया जाता है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन के जरिए आर्थिक सहयोग भी दे सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।